हेलो गाइस, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से YouTube channel Saurabh sir mathematics में। एक बार फिर से हाजिर हैं सामान्य ज्ञान के 25 क्वेश्चंस को लेकर, जो कि प्रत्येक परीक्षा में पूछे जाते हैं। जनरली क्वेश्चंस static GK से इस सीरीज से ही आते हैं जो हमारी सीरीज चलाई जा रही है। तो दोस्तों, इसी प्रकार के और videos पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें और पास में बेल आइकन को अवश्य दबा लें, इससे कि आपको डेली आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। तो दोस्तों, स्टार्ट करते हैं वीडियो। प्रयोगशाला में बनने वाला पहला तत्व है, तो प्रयोगशाला में सबसे पहला जो तत्व बना था वह बना था यूरिया। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, भारत द्वारा छोड़ा गया पहला उपग्रह कौन सा था? तो भारत के द्वारा जो छोड़ा गया पहला उपग्रह था उसका नाम क्या था? तो आर्यभट्ट उसका नाम था। नेक्स्ट है, पेनिसिलिन की खोज किसने की थी? तो अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने पेनिसिलिन की खोज की थी। अगला है, चेचक के टीके का की खोज की थी, तो चेचक के टीके की जो खोज की थी वह जेनर ने की थी। इनका पूरा नाम एडवर्ड जेनर है। नेक्स्ट आता है, जीव विज्ञान के जन्मदाता कौन है? तो अरस्तु को जीव विज्ञान के जन्मदाता के नाम से जाना जाता है। अगला प्रश्न है, डायनामाइट के आविष्कारक हैं, तो डायनामाइट के आविष्कारक अल्फ्रेड नोबेल हैं और इन्हीं के नाम पर नोबेल पुरस्कार दिया जाता है। ये भी याद रखिएगा, ये बहुत बार एग्जाम्स में पूछा जाने वाला क्वेश्चन है। अगला प्रश्न है, फलों को पकाने में कौन सी गैस उपयोग में लाई जाती है? तो एथिलीन को फलों को पकाने में उपयोग में लाया जाता है। नेक्स्ट है, किसे सितार और तबले का जनक माना जाता है? तो अमीर खुसरो को सितार और तबले दोनों का जनक माना जाता है। अगला प्रश्न आता है, भारत में पंचवर्षीय योजना का अनुमोदन करने वाला सर्वोच्च निकाय कौन सा है? तो पंचवर्षीय योजना का अनुमोदन करने वाला जो निकाय है वह राष्ट्रीय विकास परिषद है। नेक्स्ट आता है, भारत के किस राज्य की सीमा चीन, नेपाल और भूटान से मिलती है? तो सिक्किम ऐसा राज्य है जिसकी सीमा चीन, नेपाल और भूटान तीनों राज्यों से मिलती है, तीनों देशों से मिलती है। नेक्स्ट आता है, नाथुला दर्रा किस राज्य में है? तो नाथुला दर्रा सिक्किम राज्य में स्थित है। 1912 में अल हिलाल समाचार पत्र किसने शुरू किया था? तो मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ने अल हिलाल समाचार पत्र शुरू किया था। अगला प्रश्न है, महान चिकित्सक चरक किसके दरबार में थे? तो कनिष्क के दरबार में थे महान चिकित्सक चरक। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, भारत में मेट्रो पुरुष कौन कहलाते हैं? तो श्रीधरन को मेट्रो पुरुष के नाम से जाना जाता है। अगला क्वेश्चन आता है, भारत की स्वतंत्रता के समय कांग्रेस अध्यक्ष कौन थे? तो जे बी कृपलानी कांग्रेस अध्यक्ष थे। कब? भारत की स्वतंत्रता के समय।
नेक्स्ट, कांग्रेस और मुस्लिम लीग के बीच लखनऊ समझौता किस वर्ष हुआ था? तो कांग्रेस और मुस्लिम लीग दोनों के बीच में जो समझौता हुआ था वह 1916 ईस्वी में हुआ था। अगला प्रश्न है, पानीपत का तीसरा युद्ध किन के बीच लड़ा गया? तो मराठों और अहमद शाह अब्दाली। मराठों और अहमद शाह अब्दाली दोनों के बीच में पानीपत का तीसरा युद्ध लड़ा गया था। नेक्स्ट आता है, आरबीआई के नियम, नए नियमों के अनुसार चेक और बैंक ड्राफ्ट की वैधता कितने समय तक की है? तो कितने समय तक वह वैध रहता है? तो वह तीन माह तक, यानी तीन माह, मास या तीन माह रूप है। विश्व व्यापार संगठन का मुख्यालय कहाँ पर है? तो जेनेवा स्विट्जरलैंड में विश्व व्यापार संगठन का मुख्यालय है। चौरी चौरा कांड के बाद महात्मा गांधी ने कौन सा आंदोलन स्थगित किया था? तो असहयोग आंदोलन को स्थगित कर दिया था चौरी चौरा कांड के बाद। नेक्स्ट है, केरल के तट को क्या कहते हैं? तो केरल के तट को मालाबार तट कहते हैं। अगला प्रश्न है, जैन अवेस्ता किस धर्म की धार्मिक पुस्तक है? तो पारसी धर्म की धार्मिक पुस्तक है जैन अवेस्ता। तो दोस्तों यह थे इस वीडियो के महत्वपूर्ण प्रश्न। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करना, इसी तरह के और videos पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।